हमारा वीडियो कट हो गया था तो अभी कंटीनु ले रहे है हम लोग मैंस दो फॉलोइंग निट सपोर्ट टू ग्रो यानि ग्रो हने के लिए सपोर्ट चाहिए तो वो कौन है क्लाइमबर है थिक वुडी स्ट्रीम उसको क्या बोलेंगे ट्री उसको क्या बोलेंगे हुआद मैंनी ब्रांचिस उसकी बहुत सारी ब्रांचिस होती ओ फ्रूब प्लांट यानि प्लांट के पार्ट जैसे हमारे बॉडी पार्ट कैसे होते वैसे उनके plants have many parts plants के बहुत सारे parts some of them are उसमें से कुछ हम आज सीखेंगे जैसे roots यह रहा देखो यहाँ पर दिख रहा है आपको roots ओके यह जो जमीन के अंदर यह part होता है roots they help to keep the plant fixed in the soil वो अपनी पकड जमाय रखता है जमीन के अंदर वो और grow करने में सबसे important part उसका होता है जैसे हमारे body parts में हमारा heart कैसे होता है कि वो ही पूरे body का function होता है उससे ही वो बंद जाता है तो हम गए हमारी life खतम हो गए वैसे ही plants के जो roots होते है वो गया तो पूरा plant मर जाता है they also take food and water from the soil for the plants यानि यह जो क्या करते है roots जमीन में से उटका फोड भी लेते है और पानी भी दोनों ही वो ही पूरे plants को पहुचाते है ok stream supporters the plants it is the strongest and thickest parts of a plants it also helps to take food from leaves to all the other parts वो प्लांट को support देती है It is the strongest and thickest वो मजबूत होती है और मोटी होती है और प्लांट का सबसे मजबूत पार्ट वो होता है It is also help to take food वो भी food लेने में help करता है from leaves leaves से to all the other parts यानि वो सब प्लांट के जो पार्ट होते है उनको food पहुचाने में ये भी एक important parts रोल करता है Now turn your page Leaves They make food for the plants uses sunlight Okay, leaves भी हमको they make food वो भी food बनाता है बट कैसे? Sunlight से Leaves are green in color Leaves का color कैसा होता है? Green, देखो यहाँ पर आपको देख रहा है न? Green color होता है They are of different shapes and size उनके अलग-अलग shapes होते है और size होते है हम लोग हमारे घर में जो plants होते हैं उसमें भी देखना आप हर एक plant के अलग-अलग leaves होते हैं हो जाते हैं कि बहुत ही beautiful लिखता है color wise भी इतना beautiful होता है और look wise भी एकदम beautiful होता है Do you know strawberry is the only fruit which bears seeds on the outside सिर्फ सारे fruit अभी एक important point है जो आपको जानना ज़रूरी है कि सारे कोई भी fruits लो कोई भी flower लो उन सब में उसके seeds से अंदर होते है सिर्फ strawberry ऐसी चीज है जो हम strawberry आपको देखा होगा तो आपकी strawberry strawberry में जो black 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 dot होते हैं वो उसके seeds है Okay तो strawberry ही एक ऐसा है fruit की जो बाहर है आउटसाइड उसका seeds कहा होते आउटसाइड होते fruits some flowers grow into fruits कुछ flowers होता है जो fruit में convert होता है fruits have seeds inside them fruit में seeds कहा होते inside यानि अंदर the seeds can be one seeds एक होता है two दो होते है और many in numbers okay बहुत सारे भी होते है depending on the fruits यानि fruits के depend पर होता है कि जैसे watermelon होते तो उसमें कितने सारे seeds होते हैं वो जो black black होते हो उसका seeds होता है फिर चीकू में देखो उसमें दो seeds होते है फिर सीता फल उसमें कितने सारे seeds होते हैं तो और mango mango में एक ही seeds होता है okay तो depend on food, food पर depend होता है कि वो fruit कैसा है उनके हिसाब से उनके seeds होते हैं now अभी यह है ना exercise के साथ हम लोग करेंगे uses of plants, plants are very useful to us, हमको plants बहुत उपयोगी होता है we get many things from them, हम लोग उससे बहुत सारी चीज हमको मिलती है plants keep the air clean and fresh, sizzling जितने plants हम grow करेंगे see अभी pollution क्यों इतना बढ़ गया है, क्योंकि plants कम हो गए plants हमारी जो air है उसको clean करते है और अभी तो plants भी कितने कम हो गए है, तो हमारी air, हमारा जो atmosphere है, surrounding वो भी clean इतना नहीं होता है तो plants बहुत important role play करते है हमारी life में क्योंकि वो सारी जो bad यानि होते है वो pollution clean करते है तो हमको plants ज़्यादा grow करने चाहिए plants give us food, we get fruits, vegetables and nuts from plants हमको fruit मिलते है, vegetables देते हैं और nuts भी देते plants also give us food, grains, okay plants give us fiber, यानि plants याम fiber भी कपड़ा भी बनाते to make clothes, snacks, जो बोरी होता है ना see plants gives us fiber to make clothes, यानि कपड़े बनाने के लिए fiber हमको देते है, धागे वो plants में से बनते है sack, जो हमकर juice के plant, हम बोरी अनाज भरने के लिए जो होता है ना ropes, दोरी बनती है and mats भी बनते है, okay देखो यह रहा, cotton threads, यह रहा cotton threads cotton plants में से cotton thread बनता है nearly 70,000 plants are used for medicine, देखो see children, कितने सारे plants होते है जो medicine बनाने में use होते है, okay, approximately बोला है, इतने plants हो है जो हमको medicine बनाने में use होते है, जो हम तो कभी-कभी plants ऐसे देखे भी नहीं होगे but वो, जो हीमालय है, वहाँ सारे वो grow होते है, okay, next plants gives us food, हमको वो लकड़ी भी देते है which is used for making furniture, देखो यह रही, लकड़ी हमको मिलती है जो tree होते हैं उसमें से हमको यह लकड़ी मिलती है, उससे हम furniture, हमारा जो wooden furniture होता है वो सब इससे बनता है we get tea, coffee and sugar from plants हमको plant में से tea मिलती है, coffee भी बनती है, sugar भी बनती है उससे plant से बनता है plants such as mustard gives us cookies, oil, cooking oil, okay mustard हमको देता है, उसमें से हम cooking oil बनाते है plants give us paper, paper भी देते, gum, glue भी उससे ही बनता है and rubber, rubber का भी plant होता है, उसमें से हम बनाते है we also get medicines from plants, हम पो दवाई या भी plant से मिलती है such as neem, see neem plant होता है न, वो दवाई में काम होता है we also get perfumes from plants such as rose and jasmine बहुत सारे से plants से जिसमें से परफेर